हालो दोस्त हमाई विशेक सर्मा आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ बाजरा उनरसेंग अकैडमी के ओन्लाइन प्लेटपोर्ण पर और टूडे भी आडिसकस अबाउट दा मोलार प्लेगनेंसी मोलार प्लेगनेंसी क्या होता है उसके बारे में डील करेंगे तो वीडियो क मैक्जम हम लोगों तक सेयर कर दे और अपने सबी सातियों को सब्सक्राइब कर दे बेल आइकन को प्रेस कर दे तो बिना समय कर आए अपने वीडियो स्टार्ट करते हैं कि जहां तेरी याद ना है वो तनहाई किस काम की जो बिगडे रिस्ते ना बना दे वो खुदाई किस काम की बेशक हमें जाना है अपनी मंजिल तक पर जहां से अपने ना दिखाई दे वो उंचाई किस काम की तो अपने वो नहीं होते जो तस्वीर में साथ हो अपने वो होते हैं जो तकलीब में साथ हो तो हमेशा अपने को साथ बनाए रखना है और अपनों को साथ बनाए र molar molar का मतलब होता है कि placenta mole का मतलब होता है मेंली cancer होता है यानि group of cell mole कहते है तो group of cell और group of cell को ही नाम दिया जाता है यहाँ पर कि abnormal अगर growth होने लग जाती है तो उसे cancer कहते है जब कि mole की बात कर लेते कि mole क्या होता है mole का मतलब होता है group of cell का जो group होता है उसे mole के नाम से कहते है अब इसका जो molar pregnancy होती है इसे hydrated form mole के नाम से जानते है तो molar pregnancy is also known as hydrated form mole molar pregnancy को hydrated form mole के नाम से भी जाना जाता है mole का मतलब होता है group of cell जबकि hydrated का मतलब होता है fluid filled cavity hydrated और hydrated का मतलब होता है fluid filled cavity जिसमें की fluid filled होता है उस cavity को नाम दिया जाता है hydrated का मतलब होता है कि fluid filled cavity यानि fluid से बरी हुई अगर कोई cavity है तो उसे hydrated कहेंगे जबकि mole का मतलब होता है group of cell अब molar pregnancy होती है उसे hydrated form mole के नाम से भी जानते हैं तो hydrated form mole के नाम से जाना जाएगा बात में बात करते हैं molar pregnancy is also known as GTN gustational propoblastic neoplasia molar pregnancy को gustational propoblastic neoplasia के नाम से भी जानते हैं तो यहाँ पर इसके बहुत से नाम देखने को मिलेंगे आपको molar pregnancy का और actual में जो molar pregnancy होती है molar pregnancy का मतलब होता है कि placenta का cancer होता है जिसमें जो विलाई होती है प्लेसेंटा की जो विलाई होती है वो abnormal shape and character develop कर लेती है जो विलाई होती है वो mainly देखने को मिलती है finger shape की विलाई होती है वो excessive growth करके फिल्डिया cavity like structure में change हो जाती है तो इसे पूरा नाम दिया जाता है जो कि विलाई होती है वो finger chip की विलाई चेंज ओकर के cavity like structure डवलब कर लेती है तो यहाँ पर आपको लिखना है कि GTN का मतलब होता है gas stational, tropoblastik, neoplesia या इसे ही नया नाम दिया जाता है chorio carcinoma, chorio carcinoma का मतलब होता है cancer, chorioitum का मतलब होता है placenta का cancer तो यहाँ पर आप इसका means हो गया कि placenta placenta का cancer देखने को मिलता है तो उसे chorio carcinoma के नाम से जाते हैं chorio कारcinoma का मतलब है placental cancer प्लेसेंटल कैंसर उसका मेंली जो मीन देखने को मिलता है कि जो प्लेसेंटा में विलाई पाई जाती है और विलाई होती है वो एबनॉर्मल शेप उसकी डवलप कर लेती है एबनॉर्मल शेप और अबनॉर्मल करेक्टर डवलप कर लेगी जो finger shape की यहाप पर आपको star mark लगा कर लिखना है कि जो finger shape की विलाई थी वो develop कर लेती है abnormal excessive character develop करके finger shape विलाई चेंज हो जाती है cavity like structure में finger shape की विलाई थी वो change हो करके किसमें change हो गई cavity like structure में change हो जाती है तो इसे नाम दिया जाता है कि koreo, carcinoma, molar pregnancy, hydrated form, mal या फिर इसे gas stational, trophoblastik, new place या के नाम से भी जानते हैं तो इत्ते सारे इसके नाम है किसी भी नाम से यापर question put up किया जा सकता है molar pregnancy को एक और नाम दिया जाता है कि molar pregnancy bunch of grafts या honeycoms molar pregnancies also known as molar pregnancy को एक और नाम दिया जाता है जिसे कहा जाता है bunch of grafts यानि की गुच्चा और गुच्चा किसका है grafts का है यानि अंगूर के गुच्चे के जैसे अगर pregnancy में placenta देखने को मिलता है या फिर honeycomb जैसे मदू मकी का चाता होता है उस तरीके का अगर placenta का appearance देखने को मिलता है तो उसे molar pregnancy के नाम से जानते है molar pregnancy कोई bunch of grafts या फिर honeycomb के नाम से जाना जाता है तो ये mainly इसकी जो definition है कहीं से भी question आ सकता है कि molar pregnancy किसे कहते है gas station टॉपबलास्टेक नियूपलेश्या किसे कहते है कोरियो कार्चीनोमा किसे कहते है या one chop grafts या फिर honeycomb किसमें देखने को मिलता है तो किसे भी नाम से question पूछ लिया जाता है और molar pregnancy एक ऐसी stage होती है कि इसमें 20 weeks से पहले gas stational hypertension देखने को मिलेगा अगर female है अगर कोई female है या भावी जी है उसमें 20 weeks से पहले hypertension देखने को मिलता है तो उस condition को कहा जाता है वो एक ऐसी condition होती है female में जिसमें कि 20 weeks से पहले hypertension देखने को मिलेगा तो यहाँ पर इसको deal करेंगे इसके clinical manifestation में तो यहाँ पर अपर पहले पढ़ते हैं कि इसका incidence और risk factor क्या-क्या हो सकते हैं तो incidence में mainly आता है कि incidence की बात करूँ मैं तो incidence सबसे ज़्यादा पाया जाता है ये Philippines में incidence की बात करें तो जो सबसे ज़्यादा होता है पहाँ जाता है maximum incidence की बात करें तो Philippines में होगा Philippines में होता है जबकि बात करें इंडिया की अपने भारत में बात करते हैं कि इंडिया में कित्ता देखने को मिलता है molar pregnancy तो 400 में एक को देखने को मिलती है अगर 400 female pregnant होती है तो इसमें एक female को molar pregnancy होने की probability होती है तो यहाँ पर incidence की बात करें तो सबसे ज़्यादा फिलिपिन्स में पाया जाता है जबकि इंडिया की बात करें तो चार सो में एक देखने को मिलेगी अगर चार सो फिमेल प्रेगनेंट होती है तो उसमें से एक फिमेल को molar pregnancy होने के chances होते हैं यहाँ पर यह molar pregnancy का incidence हो गया इसके बाद में बात कर लेते हैं कि इसका जो risk factor होते है actually जो इसका cause होता है ideology है वो unknown है लेकिन इसके ऐसे कौन-कौन से risk factor है जिनकी वज़े से pregnancy में molar pregnancy develop होने के chances ज़्यादा होते हैं तो सबसे ज़्यादा इसमें जो genetic factor होते हैं वो responsible होते हैं molar pregnancy के लिए तो genetic factor और genetic factor में भी mainly यह आता है father से तो father से आता है इसलिए इसे androgenesis androgenesis के नाम से भी जाना जाता है कि यह androgenesis की वज़े से mainly देखने को मिलता है या पिर बात कर लेते हैं कि इसमें एक nutrition की deficiency होती है जिसमें carotin की कमी होती है और carotin की deficiency होती है तो उन females में भी molar pregnancy देखने को मिल सकती है तो या तो अगर females में carotin की deficiency है या फिर कोई genetic difference है या genetic abnormality है जो की mainly आता है father से तो उस females में mainly देखने को मिलता है molar pregnancy देखने को मिलेगी या फिर hydrated form wall देखने को मिलता है तो इसके आगे अपन डील करते है अगर किसी female को hydrated form या molar pregnancy है तो उसका सबसे पहले तो उसका क्या है क्लिनिकल manifestation क्या आएंगे उसके बाद में इसका diagnosis कैसे करेंगे तो सबसे पहले बात कर लेते हैं clinical manifestation की तो उसमें uterus की size क्या आप effect देखने को मिलता है तो uterus की जो size होती है वो mainly अगर vesicle होता है यहाँ पर clinical manifestation में देखेंगे और clinical manifestation में uterus की size की बात करते हैं तो uterus की size अगर less than अगर vesicle ते जहाँ पर vesicle बनेते if vesicle is separate अगर vesicle separate हो गए है दूर-दूर हो गए है निकल करके vesicle separated है तो यहाँ पर यह देखने को मिलेगा कि जो size होती है uterus की वो कम देखने को मिलेगी जबकि बात करे कि vasicle है वो separated if vesicle vesicle not separated अगर vesicle है वो separated नहीं हुए है तो उसकी वजह से जो size होती है uterus की वो ज्यादा देखने को मिलती है जो mainly जो pregnancy में देखने को मिलती है according to the period of gestation के अनुसार इसके uterus की size देखने को मिलती है लेकिन according to POG के हिसाब से ना हो करके अगर vesicle थे वो अलग-अलग हो गए है, separated हो गए है जो bunch of graphs था या पिर अनी कौम थे वो अलग-अलग हो गए है separate हो गए है, तो size होगी uterus की, वो कम देखने को मिलेगी अगर vesicle है, वो separate नहीं हो आए तो वहाँ पर vesicle separate नहीं होगा तो उसकी वजह से क्या देखने को मिलेगा uterus की जो size होती है वो ज़्यादा देखने को मिलती है इसके बाद में बात कर लेती हैं, vaginal bleeding होगी और vaginal bleeding होती है, तो यहाँ से खून की नदी बहती हुई दिकाई देगी, और vaginal bleeding में भी बात करें, कि vaginal bleeding में कौन सा color देखने को मिलता है, तो white current इन red current, white, इसका जो nature होता है, white current in red current, jelly like, red current, wide current in red current nature का, यहाँ पर vaginal bleeding देखने को मिलती है, तो vaginal bleeding का जो character होता है, वो white current in red current देखने को मिलेगा, hypertension देखने को मिलता है, और hypertension केवल और केवल, pregnancy में जो before 20 week, hypertension less than 20 week या before 20 week देखने को मिलता है, जो only possible होता है, molar pregnancy में देखने को मिलेगा, बाकि बात करेंगी, जहाँ पर gas stational pregnancy induced hypertension होता है, जिसमें एक्लामसी आप ये एक्लामसी आते हैं, वो सभी condition 20 week के बाद में hypertension डवलप होती है, लेकिन बात करें molar pregnancy में, तो molar pregnancy में 20 week से पहले hypertension देखने को मिलता है, तो only possible होता है, hypertension 20 week से 20 week से पहले देखने को मिलेगा, और सबसे ज़्यादा बार यहीं से question आता है, किसमें USG में appearance होगा, तो USG का जो appearance होता है, mainly question यहीं से put up किया जाता है, एक बार नहीं कई बार बार पूछा जाने वाला, और repeatable question बनता है यहां से, कि USG में, USG है तो molar pregnancy है, अग तो USG में appearance क्या देखने को मिलेगा, तो USG में जो appearance देखने को मिलता है, वो snow storm pattern देखने को मिलेगा, USG होगी वो snow storm pattern देखने को मिलती है, जहां पर snow storm pattern देखने को मिलेगा, तो इस question पर आप five star mark लगा सकते हैं, mainly यह question है, कई बार exam में पूचा गया है, और उसके आने की जो संभा होना है, वो बहुत ज़्यादा है, इसके probability है, वो बहुत ज़्यादा होती है, कि USG करेंगे, तो USG में molar pregnancy है, तो USG में snow storm pattern देखने को मिलता है, यह question बहुत ज़्यादा important होगा, आपके लिए fetal heart sound की बात करें, तो FHS होती है, fetal heart sound, वो absent होगी, क्योंकि यहाँ पर जो fetus होता है, वो dead हो जाता है, hyperthyroidism देखने को मिलेगा, hyperthyroidism का मतलब होता है, कि thyroid का level होगा, बड़ा हुआ देखने को मिलेगा, hyper amesis देखने को मिलेगा, और hyper amesis का मतलब होता है, hyper amesis gravidarum, hyper amesis का मतलब होता है, excessive vomiting in, during pregnancy, excessive vomiting करेगी, जो females है उसको, excessive vomiting होगी, और during pregnancy के दोरान, excessive vomiting होती है, तो उसे नाम दिया जाता है, hyper amesis gravidarum के नाम से जाना जाता है, जो कि daily activity of life, daily activity, daily activity of life को disturbed कर देती है, तो इसे नाम दिया जाता है, कि वहाँ पर hyper mss graviderium में, hyper का मतलब होता है, ज्यादा और mss का मतलब होता है, वो मीटें, तो pregnancy में यह होने वाली, बार बार होने वाली, SCG की वज़े से होने वाली जो vomiting होती है उसे hyper emesis ग्लेविटेरिम के नाम से जानते हैं तो ये पूरे sign and symptom देखने को मिलेगा nausea भी और यहाँ पर add कर सकते हैं कि उसको nausea भी देखने को मिलेगा nausea vomiting दोगी वो hyper emesis वाली देखने को मिलती है इसके बाद में अपने बात करते हैं कि इसका जो drug of choice होती है वो कौन सी होती है या इसमें surgery करने की आउचकता होगी तो कौन सी surgery करेंगे तो बात करते हैं molar pregnancy में drug की तो drug का मतलब होता है कि उसका जो परपज होता है drug का molar pregnancy में देने का या फिर आपकी जो एक्टोपिक प्रेगनसी होती है वही सेम ड्रक्स देते हैं इसमें क्योंकि एक्टोपिक प्रेगनसी में भी medical management में जो fetal की growth होती थी उसको stop करना होता था और molar pregnancy में परपस दोनों में सेम होता है तो यहाँ पर medical management की बात करें तो medical management में तो ट्रक्षेट दे or methodzaxate हो chemotherapy या anti-cancer drug होती है यह जाकर क्या करती है कि fetus की growth होती है उसको जाकर क्या जाकर यह demonize कर देती है या फिर stop कर देती है तो यह जाकर क्या करेंगी stop the growth of fetus fetus की growth को stop कर देती है fetus की growth को stop करेगी तो क्या देखने को मिलेगा fetus की growth रुख जाएगी और fetus की growth होगी और वहाँ पर क्या करवाती है यह जा करके contraction भी करवाती है तो जब contraction करवाएगी और fetus की growth होना बंद हो जाएगी तो chances होते हैं कि वो जो fetus है कि अगर surgery करना पड़े या surgical management की बात करें तो surgical management में देखने को मिलेगा dilation and evacuation करते हैं D and C करेंगे dilation and curatease होती है and dilation and evacuation D e करेंगे dilation and curatease करते हैं जहाँ पर purity की uterine purity की help से uterine cavity को flush कर देते हैं और वहाँ से जो uterine में material था किसका यहाँ पर uterine में material था molar pregnancy का उस material को क्या कर लिया जाता है scraping out करके बाहर निकाल देते हैं और dilation में dilate करके उचे evacuate करते हैं या vacuum की मदद से vacuum की help से उसको product of consumption को remove out कर दिया जाता है तो इस तरीके से molar pregnancy होती है उसको deal करते हैं molar pregnancy बहुत ही important होता है जहाँ पर बात करें कि यह normal जो मिलाई थी वो जाकर के abnormal उसकी growth होने लग जाती है excessive character उसमें develop हो जाते हैं जिसकी वज़े से जो finger shape विलाई थी वो change हो करके उसकी structure होती है वो cavity like structure में changes हो जाती है तो पूरी molar pregnancy अगर समझाईए तो वीडियो को like share subscribe करें और अपने maximum दोस्तों तक इसको share कर दीजिए ताकि आने वाले सभी student को या नौर्स एड़ एस्पिरेंट या जो भी competitive है उन सभी में उनको फाइदा मिल सकें और जादा से जादा लोगों तक इसको maximum subscribe करें कि जीना दस्तूर है जिन्दकी का कि मंजिल को बुला कर जिया तो क्या जिया है दम तुझ में तो उसे पा कर दिखा लिख दे खून से अपने कामियाभी की कानी और बहुल दे उस किस्मत को कि है दम तुझ में तो उसे मिटा कर दिखा उसे मिटा कर दिखा कि जहसकर जीना दस्तूर है जिन्दकी का बस यही किस्सा मसूर है जिन्दकी का बीते हुए दिन कभी लोट कर नहीं आते यही सबसे बड़ा कुसूर है जिन्दकी का इसलिए जिन्दकी के हर लम्हे को खुसियों में बिताओ रोने का काँ टाइम है मुस्कुराओ ये दुनिया चाहें तुम्हें कहें पागल आशिक आवारा लेकिन याद रखना ये जिन्द की ना मिलेगी दुबारा कि जमीन पर वैट कर क्या आसमान देखता है परों को कोल जम्माना उरान देखता है बिला है हुसन तो हुसन की फ़रजित कर एह संबल कर चल मेरे यार तुझे सारा जहान देखता है कि पूरी धरा साथ दे तो और बात है तू जरा साथ दे तो और बात है चलने को तो लोग एक पाउँ पर भी चलते हैं पर दूसरा साथ दे तो और बात है तो इसी तरीके से कि वक्त जब बिगरता है तो गुंगे भी बुराय करने लगते हैं और जब लोग बराबर ही नहीं कर पाते हैं तो पैरों के नीचे खुदाय करने लगते हैं इसलिए आपने आपके status को इतना maintain करिए कि लोग आपसे aspirate हो कुछ लोग आपसे aspirate होंगे और आपके आजपडोस वाले हैं वो आपसे जलने लगे जब तक कि आपकी तरक्की नहीं मानी जाती तब तक कि लोग आपसे जलने ना लग जाए जिस दिन लोग आपसे जलने लग जाएंगे आपकी बुराईयां करने लग जाएंगे उस दिन समझ लेना कि आप एक सही रहा पर जा रहे हैं आपको सकसज होने से कोई नहीं रोक सकता है जब तक लोग आपकी बुराईय नहीं करते हैं तब तक मतलब है इसका क जब तक आप कुछ ऐसा नहीं कर रहे हैं कि लोगों की नजर में वो आपके success को खोल सकती है, लोगों को लगता है कि अगर ये success होगा तो जरूर लोग एक दिर उसकी बुराई करने लग जाते हैं, लेकिन आपको लोगों की बुराई को ना सुनते हुए, अपने आप में एक positive motivation के साथ बिलकुल बहरे होकर के, जब तक आपको शफलता नहीं मिलती है, लोगों को आपको मुह से उसका जवाब नहीं देना है, आपको जवाब देना है, अपने लक्ष अपा करके, लोगों की अपने आप बोलती बंद हो जाती है, जिस दिन आपको अपना लक्ष मिल जाता है, लोग आपकी बुराईयां करना बंद कर देते हैं, तो यहाँ पर आपन देखते हैं, कि सपलता और सपलता में केवल एक ही फर्क होता है, सपलता आपका परीचे दुनिया से करवा देगी, और ऐसा परीचे दुनिया का परीचे आप से करवा देती है, लोग वक्त ना लगाईए ये निर्धारित करने में कि आपको क्या करना है वरना वक्त निर्धारित कर देगा कि आपका क्या करना है तो समय रहते समल जाईए किसी को 24 गंटे में हर किसी के अर इंसान के पास 24 गंटे ही होती है तो 24 गंटे में किसी को प्यार करके पती बनने का शोक है तो किसी को मैनत करके करोर पती बनने का शोक है अब आप ये decide करने कि आपको पती बनकर रहना है तो आपको करोर पती बनकर एक success life जीवन जीना है तो आपको success माने के लिए आपको mainly है वो hard work करना पड़ेगा और hard work होता है उसका कोई substitution नहीं होता है तो there is no no substitution of hard work hard work करते जाएए आप अपनी मंजिल के उतने ही करीब जाते जाते हैं जितनी आपकी life strong मैनत से बरी होई होती है या फिर संगर से बरी होई होती है तो आपकी life होगी जितनी strong बनेगी और जितनी जादा आपकी life strong बनती जाएगी आपकी दिक्कत या परिशानिया जो भी आ रही है वो अपने आप कम होती चली जाती है तो जितना जादा आप संगर्स करोगे अपनी life में क्योंकि जहां पर संगर्स होता है वो जो लोग संगर्स से कभी परिशित नहीं होता है इतिहास गवा है वो कभी चर्चित नहीं होता है तो यहाँ पर आपको कभी भी संगर्स से इसलिए वक्ति को नहीं बागना चाहिए क्योंकि जिन्द की होया वाट्स आप लोग स्टेटस देखते हैं और आपको अपना स्टेटस मेंटिन करने के लिए नर्सिंग आफिसर बनना है और 80,000 रुपए की जो सैलरी लानी है तो सैलरी ला करके आप अपने और अपने परिवार के सपनों को पूरा कर देंगे तो इसी आप उम्मीद करते हैं और आने वाली आप जो भी आप मिंग एक्जाम है उसमें आप विजेता बनकर उब्रोगे ऐसी हमारी इश्वर से काम ना है तो आज के लिए इतना है अगर वीडियो बसंदा लाइक से इर सब्सक्राइब जरूर परे बेल आइकन को प्रेस करें मिलत आप से ने टॉपिंग में ने वीडियो के साथ अब तक लिए जाहिए इंचे भारत